प्रिय दर्शकों, नमस्कार। चल रही कोविड महामारी के मद्देनज़र आपसे अनुरोध किया जाता है कि कोविड उपयुक्त व्यवहार का पालन अवश्य करें, जैसे कि मास्क पहनना, नियमित रूप से हाथ धोना, उचित शारीरिक सामाजिक दूरी बनाए रखना और भीड़ भाड़ वाली जगहों से बचना। आइए सुनते हैं आज के मुख्य समाचार। SAIL RSP ने शून्य तरल निर्वहन परियोजना के तहत मेसर्स अरविंद एनविसोल लिमिटेड अहमदाबाद के साथ एक अनुबंध पर हस्ताक्षर किए। SAIL RSP की एक सुरक्षा पहल स्वयं के तहत 50 से अधिक कर्मचारी लाभान्वित। और आज़ादी का अमृत महोत्सव की कड़ी में आज के व्यक्तित्व हैं श्री गुरु पंकज चरण दास। अब समाचार विस्तार से। SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र RSP और Messrs Arvind Envisol limited Ahmedabad AEL के बीच 18 फरवरी 2022 को ZLD यानी जीरो लिक्विड डिस्चार्ज यानी कि शून्य तरल निर्वहन योजना के तहत राउरकेला इस्पात संयंत्र में construction of treatment system one के लिए एक अनुबंध पर हस्ताक्षर किए गए। पाँच साल का संचालन एवं रखरखाव भी इस अनुबंध में शामिल है। परियोजना सम्मेलन कक्ष के कॉन्ट्रैक्ट पर हस्ताक्षर करने हेतु आयोजित कार्यक्रम में कार्यपालक निदेशक परियोजनाएं श्री ए के प्रधान ने RSP का प्रतिनिधित्व किया, जबकि Messrs Arvind Envisol limited Ahmedabad AEL का प्रतिनिधित्व मेसर्स AEL के बिजनेस डेवलपमेंट प्रमुख श्री दाखा राजन द्वारा किया गया। मुख्य महाप्रबंधक परियोजना वाणिज्यिक श्री पी के साहू, मुख्य महाप्रबंधक पर्यावरण एवं यूटिलिटी श्री आई राजन, क्षेत्रीय प्रबंधक AEL Shri Rakesh Jain, वित्त एवं लेखा प्रमुख AEL Shri ए पटेल और RSP के कई वरिष्ठ अधिकारी इस अवसर पर उपस्थित थे।
एक सौ उनचालीस करोड़ रुपए की लागत से बनाई गई यह ट्रीटमेंट सिस्टम वन परियोजना चालू होने के बाद प्रति घंटे 18,000 CUM अपशिष्ट जल का उपचार करेगी और इसे पुनः उपयोग के लिए RSP के मेकअप वाटर सिस्टम में पुनः उपयोग किया जाएगा। उल्लेखनीय है कि राउरकेला इस्पात संयंत्र निकट भविष्य में अपने उपयोग किए गए पानी का पुनः उपयोग करके शून्य तरल निर्वहन संयंत्र बनने का लक्ष्य लेकर चल रहा है। उपचार प्रणाली एक इस उद्देश्य को प्राप्त करने में प्रमुख भूमिका निभाएगी। इस परियोजना को हाथ में लेकर RSP ने एक बार फिर एक सतत पर्यावरण और हरित इस्पात के उत्पादन के लिए अपनी प्रतिबद्धता प्रदर्शित की है। SAIL Rourkela इस्पात संयंत्र के एचआरडीसी और सुरक्षा इंजीनियरिंग विभाग द्वारा फरवरी के महीने में अधिक कर्मचारियों को 50 सुरक्षा पहल स्वयं के तहत शामिल किया गया। इस पहल का मुख्य उद्देश्य शून्य दुर्घटना प्राप्त करने के लिए दृष्टिकोण में बदलाव लाकर संगठन के अंदर सुरक्षा संस्कृति को मजबूत करना है। कार्यक्रम सुरक्षा संकल्प के साथ प्रारंभ हुआ। उसके बाद विषय संबंधित पाठ्यक्रम पर सत्र चलाए गए। तकनीकी जानकारी में RSP में संपूर्ण सुरक्षा संस्कृति के लिए सुरक्षा रणनीति, इस्पात उद्योग में जोखिम और खतरे, सुरक्षा पर वैधानिक प्रावधान एवं सुरक्षा पर एक फिल्म शामिल थी। व्यवहारिक बदलाव एवं मानसिकता में बदलाव हेतु your thoughts drive and action यानी कि आपकी सोच आपके कार्यकलाप तय करती है। व्यवहार आधारित सुरक्षा और इसकी प्रक्रिया, एबीसी विश्लेषण, मरम्मत और पश्चाताप के बजाय तैयारी और निवारण विषय पर चर्चा की गई। अग्नि सुरक्षा रडार के घेरे में संयंत्र के अंदर अत्यधिक खतरनाक क्षेत्रों और इन क्षेत्रों में किसी भी आपात स्थिति से बचने के लिए विभिन्न अग्निशमन तकनीकों पर प्रकाश डाला गया। अनुभव सत्र में अनुभव साझा और केस स्टडीज के माध्यम से प्रशिक्षण को सुगम बनाया गया। अंत में बेहतर आत्मसात एवं जानकारी के लिए फन क्विज कार्यक्रम आयोजित किया गया। सत्र का संचालन RSP के सुरक्षा इंजीनियरिंग विभाग और अग्निशमन सेवा विभाग के विशेषज्ञों द्वारा किया गया। कार्यक्रम का संचालन वरिष्ठ प्रबंधक एसएडी श्री बी के पाढ़ी एवं प्रबंधक एचआरडी सुश्री अन्नपूर्णा बेहरा द्वारा किया गया। आज़ादी का अमृत महोत्सव समारोह के तहत SAIL Rourkela इस्पात संयंत्र ओडिशा के कुछ प्रसिद्ध और कुछ कम जाने माने प्रतिष्ठित व्यक्तित्वों पर समाचारों की एक कड़ी प्रस्तुत कर रहा है और इसी क्रम में प्रस्तुत है आज के व्यक्तित्व श्री गुरु पंकज चरण दास।
गुरु पंकज चरण दास का जन्म 17 मार्च 1919 को हुआ था। वे एक महरी के गोद लिए हुए पुत्र थे, जिन्होंने भक्ति आंदोलन की कला सीखी। वह ओडिशा के यात्राओं से भी मंत्रमुग्ध थे। ओडिशी नृत्य में उनका अद्वितीय योगदान में आध्यात्मिकता और रंगमंच का सम्मिश्रण था। वे स्टेज कोरियोग्राफी में भी माहिर थे, जो मातृवंदन और ग्लानी समाहार जैसे नृत्यों के लिए जाने जाते हैं। हालांकि उनकी उत्कृष्ट कृति पंचकन्या, रामायण और महाभारत से एकल नृत्य नाटकों में अहिल्या, कुंती, द्रौपदी, तारा और मंदोदरी का चित्रण है। भारत सरकार ने उन्हें 1970 में केंद्र संगीत नाटक अकादमी और उन्नीस सौ बानवे में प्रतिष्ठित पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया। 11 जून 2003 को उनका निधन हो गया। एक महत्वपूर्ण घोषणा, SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र के नगर इंजीनियरिंग विभाग की जल आपूर्ति यूनिट द्वारा जलोपचार संयंत्रों की वार्षिक सफाई के लिए 3 मार्च 2022 को शटडाउन का आह्वान किया गया है, जिसके परिणाम स्वरूप 3 मार्च को इस्पात शहर में जल की आपूर्ति शाम को बंद रहेगी। तदनुसार इस्पात शहर के निवासियों से अनुरोध है कि असुविधाओं से बचने के लिए वे आवश्यक व्यवस्था करें और अपना बहुमूल्य सहयोग प्रदान करें। इसी के साथ आज का हिंदी समाचार बुलेटिन यहीं समाप्त होता है। नमस्कार।